अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम चैप्टर नंबर सेवन का लास्ट पार्ट पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर सेवन में एसिड Acid bases और salt के बारे में बताया गया है और हम जानते हैं दुनिया में जितने भी कंपाउंड हैं वो या तो एसिड होते हैं या बेस होते हैं या सॉल्टी होते हैं नेचर में। तो एसिड और बेसिस हम पहले पढ़ चुके हैं, तो आज हम salt पढ़ेंगे। आप अपनी बुक का पेज नंबर 84 ओपन कर लें। तो हम salt स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम एसिड और बेसिस पहले पढ़ चुके हैं और उसमें हमने ये सीखा है कि जब एक एसिड और एक बेस को मिलाया जाता है तो उन दोनों कंपाउंड के मिलने से एक salt बनता है। जो नया कंपाउंड बनता है उसको हम salt कहते हैं। तो salt की ये डेफिनेशन है, a salt is a compound formed by the neutralization of an acid with a base. यानी जब एक एसिड और बेस को मिलाएंगे तो वो दोनों एक दूसरे के असर को कैंसिल कर देंगे और वो न्यूट्रल कंपाउंड एक बन जाएगा जिसको हम salt कहते हैं। दुनिया में बहुत सारे कंपाउंड जो हैं वो एज ए salt एग्जिस्ट करते हैं, यानी पाए जाते हैं। और सबसे जो कॉमन salt है वो सोडियम क्लोराइड है, NaCl, जो कि हमारे हर घर के अंदर खानों में यूज़ होता है, इसलिए इसको टेबल salt भी कहते हैं। उसके बाद ये एक टेबल दिया गया है, टेबल 7.4। इसमें कुछ salt और उनके फार्मूलाज दिए हुए हैं। इनमें से आपने जो है ना कोई तीन चार फार्मूले लाजमन याद कर लेने हैं, क्योंकि इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि कोई से तीन चार salt के नाम और उनके फार्मूले लिखें। तो सबसे पहले है sodium chloride NaCl, sodium nitrate NaNO3, potassium chloride KCl, potassium nitrate KNO3, ammonium chloride NH4Cl, ammonium nitrate NH4NO3, calcium chloride CaCl2, calcium sulphate CaSO4, sodium carbonate Na2CO3, sodium calcium carbonate CaCO3, sodium hydrogen carbonate NaHCO3 और कॉपर सल्फेट है CuSO4। तो ये कुछ फार्मूले आपने याद कर लेने हैं और उनके नेम भी। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है प्रॉपर्टीज़ ऑफ salt. इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। Salt exist in solid state, जो salt होते हैं वो सॉलिड फॉर्म में पाए जाते हैं। दे फाउंड इन क्रिस्टलाइन और इन पाउडर फॉर्म। ये क्रिस्टल्स की फॉर्म में भी होते हैं और पाउडर फॉर्म में भी होते हैं। हमारे जो घरों में आता है वो पाउडर फॉर्म में होता है, लेकिन वैसे ये क्रिस्टल फॉर्म में होते हैं। They have high melting and boiling point, और इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होते हैं। यानी अगर हम नमक को पिघलाना चाहें, मेल्ट करना चाहें, तो हमें बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर देना पड़ेगा, फिर वो कहीं जाके मेल्ट होगा। इसी तरह बॉइलिंग पॉइंट भी इनके ज़्यादा होते हैं। नंबर टू है generally salt are soluble in water. जो आम तौर पे जो salt होते हैं वो वाटर में सोलबल होते हैं, यानी पानी में हल हो जाते हैं। लेकिन कुछ salt जो हैं जैसे कि calcium carbonate, lead chloride and cadmium sulphate, ये पानी में हल नहीं होते।
Aqueous solution of metal salt and their molten form conduct electricity. अब जो salt होते हैं उनका जब हम एक्वस सोल्यूशन बनाते हैं, यानी पानी में जब उसका सोल्यूशन बनाते हैं और या फिर वो पिघली हुई हालत में जब होते हैं तो इनमें से करंट गुजर सकता है। नंबर फोर है many of the salt contain water molecule. अब ये जो salt होता है ये इसके अंदर कुछ ना कुछ पानी जो है वो रह जाता है, कुछ वाटर के मालिक्यूल्स रह जाते हैं क्रिस्टल फॉर्म में, which are responsible for the shape of crystal. और उस पानी के जो उसके अंदर ड्रॉप्स रह गए हैं, मॉलिक्यूल्स रह गए हैं, उसकी वजह से उसकी जो क्रिस्टल्स की शेप होती है वो डिफरेंट होती है और जितना पानी होगा, जितने वाटर मालिक्यूल होंगे, उस हिसाब से उसकी शेप भी होगी। नंबर पाँच है carbonate and bicarbonate react with acid. जब भी कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज करते हैं। अब ये जो कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट है ये salt ही हैं, तो ये सोडियम कार्बोनेट है और ये जब इसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे, यानी salt को एसिड के साथ जब हम रिएक्ट करवाएंगे तो NaCl बनेगा प्लस साथ वाटर बनेगा H2O और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज होगी। यानी ये आपने रिएक्शन याद रखना है कि जब कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट salt के साथ रिएक्ट करें तो क्या बनता है। उसके बाद नंबर सिक्स है, जब हम हैवी मेटल वाले salt को रिएक्ट करवाते हैं अल्कलीज के साथ, अल्कलीज वो बेसिस होती हैं जो पानी में हल हो जाती हैं, तो हम उसके साथ जब उसका रिएक्ट करवाते हैं तो प्रेसिपिटेट्स बनते हैं। यानी प्रेसिपिटेट कहते हैं जो ज़र्रात की फॉर्म में, यानी जैसे हम नमक को पानी में हल करते हैं तो नमक तो पानी में से गायब हो जाता है, लेकिन ये जो हैवी मेटल वाले हाइड्राइड बनेंगे ये पानी के ऊपर तैरते रहेंगे या पानी में नीचे बैठ जाएंगे, लेकिन वो हल नहीं होते पानी के अंदर। तो इस, इस रिएक्शन को हम देख लेते हैं। Precipitate are the substances, precipitate वो सब्सटेंसेस है, वो शय है जो कि हमारा जो सोल्यूशन होता है, जैसे नमक और पानी वाला सोल्यूशन है, तो वो उसके ऊपर इनसॉल्युबल हालत में पड़े रहेंगे, यानी हल नहीं होते पानी के अंदर। तो FeCl3 ये हमने एक हैवी मेटल वाला salt ले लिया है और साथ इसको रिएक्ट करवाया है NaOH alkali के साथ, और इसका क्या बनेगा, एक हैवी मेटल हाइड्राइड बनेगा फेरिक हाइड्रोक्साइड, और साथ में NaCl नमक बनेगा। तो उसके बाद सेवन वाला हमारा रिएक्शन है the chemical reaction of water with salt. ये जैसे कि हमने पहले पढ़ा है कि जब एक एसिड और बेस को मिलाएं तो नमक और पानी बन, तो यहाँ पे अब हमने एक नमक और पानी को मिलाना है तो वापस एसिड और बेस बन जाएंगे। तो ये Na2CO3 एक salt है और साथ इससे वाटर है, तो इन दोनों का जब हम वाटर के अंदर नमक को हल करेंगे तो जो है वो हमारा एसिड और बेस बन जाएगा।
देन हमारा टॉपिक है यूजेस ऑफ salt, यानी salt के कुछ इस्तेमालात बताने हैं, हम अपनी डेली लाइफ में इसको कहाँ कहाँ यूज़ कर रहे हैं। तो नंबर वन है role of salt in human body. सबसे पहले तो नमक की हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है, तो इसलिए सबसे ज़्यादा इसका इम्पोर्टेंट यही रोल है। Salt of sodium, potassium, calcium, magnesium. तो ये सोडियम, पोटाशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम और आयरन के जो salt हैं ये हमारी बॉडी नॉर्मल वर्किंग के लिए ज़रूरी है, तो इससे इसके बगैर हमारी बॉडी सही वर्क नहीं करेगी। They perform the following function, और उसके बाद ये, ये, ये वाले फंक्शन है जो ये परफॉर्म करते हैं। नंबर वन है कि सोडियम और पोटाशियम के जो salt हैं ये हमारी बॉडी को किस लिए ज़रूरत है, for the proper functioning of muscles and nervous system, यानी हमारे नर्वस सिस्टम और हमारे मसल्स की प्रॉपर फंक्शनिंग के वो सही से काम करें, उसके लिए हमें सोडियम और पोटाशियम वाले salt की ज़रूरत होती है। तो इस ये फिगर भी हम देख लेते हैं, इसमें जो है वो salt इन आवर सोसाइटी ये कहाँ कहाँ पे यूज़ हो रहे हैं, आप इसके पॉइंट यहाँ से भी याद कर सकते हैं। तो सबसे पहले है फूड फ्लेवरिंग, यानी हमारे खाने में तो salt हम जायके के लिए डालते ही हैं। नंबर टू है मेडिकल यूज़, ये मेडिसिन में भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। नंबर थ्री फूड प्रिजर्वेशन, यानी, अ, खाने को महफूज रखने के लिए भी बहुत सारी चीज़ों को हम नमक लगाकर महफूज कर लेते हैं। उसके बाद ये फ़ोटोग्राफी में यूज़ होता है। सोडियम क्लोराइड इन इंडस्ट्री, और इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, इससे मुख्तलिफ़ केमिकल्स वगैरह बनाए जाते हैं। और उसके अलावा फर्टिलाइज़र इन एग्रीकल्चर, जब हम अपने ज़राअत में खेतों में जो खाद वगैरह डालते हैं उसमें भी salt यूज़ होते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन दिया हुआ है, which salt is also known as a table salt. तो इसे टेबल salt क्यों कहते हैं और कौन सा है, तो ये एन ए सी एल होता है, सोडियम क्लोराइड, इसको हम टेबल salt कहते हैं। इसलिए टेबल salt कहते हैं क्योंकि ये हमेशा हमारे खाने की टेबल पर मौजूद होता है, क्योंकि ये हमारे खाने के लिए ज़रूरी है। उसके बाद बी है point, salt of calcium are present in bones. जो कैल्शियम वाला salt है वो हमारी हड्डियों के लिए ज़रूरी है और they are responsible for the strength of bones, ये हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी है। This salt are responsible for preventing heart attack, इसके अलावा ये हमें हार्ट अटैक से बचाते हैं। Plaster of Paris is use for broken limbs, इसके अलावा जब कोई हड्डी वगैरह टूट जाती है तो उसके ऊपर एक प्लास्टर चढ़ा दिया जाता है, वो जो प्लास्टर चढ़ाया जाता है उसको हम प्लास्टर ऑफ पेरिस भी कहते हैं और इसका ये फार्मूला है C A S O four half H two O. तो ये भी एक salt ही है जिसमें ये हाफ वाटर का मॉलिक्यूल भी होता है, यानी ये बिल्कुल खुश्क salt नहीं है बल्कि इसमें कुछ वाटर के हाफ मॉलिक्यूल भी होता है। नंबर सी है potash alum is use to coagulate the blood coming out of the wound. जब कोई ज़ख़म वगैरह हो जाए तो वहाँ से ब्लड जो है वो निकल रहा होता है, तो उस खून को जमने के लिए पोटाश एलम यूज़ किया जाता है। It is also use for the purification of water, और ये पानी को साफ़ करने के लिए, खालिस बनाने के लिए भी पोटाश एलम इस्तेमाल करते हैं।
Salt of iodine are needed. इसके अलावा हमें अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में आयोडीन वाले नमक की भी ज़रूरत पड़ती है ताकि जो हमारे गले के अंदर थायराइड ग्लैंड होते हैं वो प्रॉपर फंक्शन कर सकें। तो जो अगर आयोडीन वाला salt नहीं यूज़ करते तो आयोडीन की कमी हो जाती है और उससे गला जो है ना वो स्वेलिंग हो जाती है, सूज जाते हैं। They are also use for the treatment of goitre. और जिनके गले सूज जाते हैं उसको गले की बीमारी को हम गोइटर भी कहते हैं और उसमें भी फिर आयोडीन वाला नमक सजेस्ट किया जाता है ताकि वो ठीक हो जाए। उसके बाद uses of salt in our daily life. हमारी डेली लाइफ में salt कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है? तो डेली लाइफ में सबसे पहले तो हम अपने खानों में नमक इस्तेमाल करते हैं और it is also use a preservative. इसके अलावा हम अपने अचार वगैरह में भी नमक यूज़ करते हैं और फ़िश वगैरह को भी, ऐसी चीज़ों, बहुत सी चीज़ें जिनको हम नमक लगा के रख देते हैं। पॉइंट बी है baking soda is use for giving softness to bread and cake. तो बेकिंग सोडा जो है वो भी खानों को, ये डबल रोटी, केक वगैरह, इनको सॉफ्ट रखने के लिए उसमें मीठा सोडा यानी डाला जाता है, जिससे वो जो है सॉफ्ट रहते हैं। सी है washing soda is use for washing cloth. तो जो वॉशिंग सोडा है इसमें ये कपड़े धोने वाले जो सर्फ वगैरह होते हैं उसमें यूज़ होता है। ये जो बेकिंग सोडा और वॉशिंग सोडा जो है इसके अंदर ये salt ही होते हैं जो हम यूज़ करते हैं। उसके बाद डी है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट। ये एज ए लग्जेटिव यूज़ होता है। लग्जेटिव का मतलब होता है जिन लोगों को कोई कब्ज़ वगैरह का मसला हो तो उसको फिर सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट दिया जाता है, जिससे जो है उनका पेट मतलब नरम हो जाता है। उसके बाद है uses of salt in industries. वो तो कुछ यूजेस थे हमारी डेली लाइफ में हम salt कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, और ये है इंडस्ट्रीज़ के अंदर, फैक्ट्रीज़ के अंदर हम salt को किस लिए यूज़ करते हैं। तो नंबर वन है सोडियम क्लोराइड जो है वो manufacture of chlorine, hydrogen chloride, caustic soda, washing soda, sodium hydrogen carbonate, इन सारी चीज़ों की तैयारी के लिए सोडियम क्लोराइड यूज़ होता है। बी है सोडियम कार्बोनेट, वो भी हार्ड वाटर को, कुछ पानी जो है वो खालिस नहीं होता तो वो उसको हम हार्ड वाटर कहते हैं, उसको सोफन करने के लिए और for the manufacture of glass and soap यानी शीशा और साबुन की तैयारी में भी salt यूज़ होते हैं। Potassium nitrate is used for the preparation of gun powder. जो गन वगैरह होती है उसके जो पटाखे जैसे होते हैं उसका भी इसमें इस्तेमाल होता है। फायर वर्क, आतिशबाजी जो होती है उसमें भी पोटाशियम नाइट्रेट इस्तेमाल होती है। इसके अलावा ये फर्टिलाइज़र यानी खाद के अंदर भी इस्तेमाल होती है। Potash alum is use for the purification. ये पहले भी हमने पढ़ा है कि पानी को खालिस बनाने के लिए, प्योरीफाई करने के लिए पोटाश एलम इस्तेमाल होती है।
कपड़ा रंगने के लिए dyeing cloth and for the tanning hide and for tanning hides यानी वो चमड़े से जो जानवरों की जो खाल होती है उससे चमड़ा हासिल करके उससे लेदर की चीज़ें जो बनाई जाती हैं, जैकेट्स और जूते वगैरह, बैग, इस तरह की चीज़ें, तो उसमें भी ये पोटाश एलम यूज़ होता है। इसके अलावा copper sulphate is used as a fungicide. तो फंगस जो है उसको ख़त्म करने के लिए जो अद्वियात होती हैं फंजीसाइड, उनमें यूज़ होता है कॉपर सल्फेट। इन कैलिको प्रिंटिंग, ये कैलिको प्रिंटिंग जो है ये ईरानियों का एक स्टाइल है कपड़ा रंगने का, उनका कपड़े के ऊपर डिज़ाइन बनाने का, तो उसको हम कैलिको प्रिंटिंग कहते हैं, उसमें भी यूज़ होता है। और इसके अलावा इलेक्ट्रोप्लेटिंग है, मेटल का पानी चढ़ाना, जैसे सोने के, जैसे नकली जेवर बना के उसके ऊपर सोने का पानी चढ़ा दिया जाता है, तो इस तरह जो मेटल्स दूसरी मेटल्स के ऊपर उस लिक्विड हालत में ऊपर चढ़ा देते हैं उसको हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं। तो ये आप कोई दो तीन जो यूजेस है ना वो इसके याद कर लें कि इंडस्ट्री में साल्ट कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। उसके बाद हमारा एक न्यू टॉपिक है पीएच स्केल। ये जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि दुनिया में जितने भी कंपाउंड है वो या तो एसिडिक होते हैं या बेसिक होते हैं या फिर वो सॉल्ट होते हैं। अब उनकी नेचर जानने के लिए कि वो एसिडिक है या बेसिक है या कि वो न्यूट्रल है, उसके लिए हम एक स्केल यूज़ करते हैं जिसे पीएच स्केल कहा जाता है। तो पीएच स्केल किस लिए यूज़ होता है? It is use to measure the strength of acidic और अल्कलाइन सोल्यूशन, यानी किसी भी सोल्यूशन की ये जानने के लिए कि वो एसिडिक है या बेसिक है, तो इसके लिए हम पीएच स्केल यूज़ करते हैं। The pH of the solution can be determined with the help of universal indicator. और उनकी ये एसिडिक या बेसिक नेचर मालूम करने के लिए हम कोई यूनिवर्सल इंडिकेटर यूज़ करते हैं या पीएच पेपर यूज़ करते हैं। एक यूनिवर्सल इंडिकेटर जो पेपर होता है उसके एक वो पट्टी होती है और उसके ऊपर बहुत सारे कलर्स ऊपर बने होते हैं और it shows different colour for different pH values of the solution. तो हम सोल्यूशन के अंदर जो है ना उसको डाल के देखते हैं कि कौन सा कलर आया। जो एसिडिक सोल्यूशन होता है उसमें जो ज़्यादा पीएच वाले सोल्यूशन होते हैं उनका कलर येलो होता है। फिर जैसे जैसे पीएच कम होती जाती है वो कलर येलो ऑरेंज हो जाता है और अगर उससे भी कम है तो फिर वो रेड हो जाता है जैसे जैसे पीएच कम होती जाती है। The colour changes from indigo to violet when pH changes from 7 to 14। इसी तरह जो बेसिक सोल्यूशन होते हैं उनमें जब पीएच 7 से लेके 14 तक बढ़ रही होती है तो वो इंडिगो कलर से शुरू होते हैं और एंड पे वायलेट कलर तक जाकर एंड होती है। ये दोनों लाइंस इंपॉर्टेंट हैं जो एमसीक्यूज़ में पूछी जा सकती हैं। उसके बाद हमारी एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी 7.6। इसमें हमने क्या करना है, दो तीन एसिड लेने हैं, दो तीन बेसिस लेनी है और साथ हमें एक पीएच पेपर चाहिए ताकि हम इन दोनों एसिड और बेसिस की पीएच मालूम कर सकें। तो एक हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड लेना है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड लेना है, ये दो हमारी बेसिस हो गई, और एक विनेगर सोल्यूशन और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये दो हमारे एसिड हो गए। तो ये चार चीज़ें हमने लेनी है और साथ एक पीएच पेपर लेना है। तो पीएच पेपर की छोटी छोटी पट्टियाँ बनी होती हैं, तो एक एक स्ट्रिप उसे कहते हैं, और हर सोल्यूशन के अंदर हमने पीएच पेपर की एक एक स्ट्रिप रख के चेक करते जाना है। तो वो जैसे ही हम एक पीएच पेपर की स्ट्रिप सोल्यूशन के अंदर रखेंगे तो उसके ऊपर कोई ना कोई कलर आ जाएगा, येलो रेड आ जाए, कुछ भी आ जाए। तो वो जो है हर सोल्यूशन के अंदर चार सोल्यूशन है, तो चारों के अंदर हम चार पट्टियाँ लेके, चार स्ट्रिप लेके पीएच पेपर की उसके अंदर डिप करेंगे, चारों के ऊपर अलग अलग कलर आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास पीएच का एक चार्ट होता है जिसमें मुख्तलिफ कलर्स दिए होते हैं और कलर्स के नीचे उनकी पीएच भी लिखी होती है। तो हमारे पास जो पट्टियों के ऊपर कलर आया है हम उसको उस चार्ट के साथ मैच करेंगे और वहाँ पे देखेंगे ये कलर किस कलर के साथ मैच हो रहा है, जिसके साथ वो बिल्कुल सेम मैच हो जाएगा। तो वहाँ चार्ट के ऊपर उसके नीचे कलर के नीचे उसकी पीएच भी लिखी होगी। इस तरह हम हर सोल्यूशन की पीएच मालूम कर सकते हैं। उसके बाद ये पेज नंबर 87 पे ये दो लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के लिए। Strong acid have pH value 0 to 2, या ये आपने याद रखना है कि ये जो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं उनकी जो पीएच होती है वो 0 से लेके 2 तक होती है। जो वीक एसिड होते हैं उनकी पीएच 3 टू 6 होती है, 3 और 6 के दरमियान। और जो पीएच ऑफ वीक अल्कलीज होती है वो 8 टू 11 होती है। और पीएच ऑफ स्ट्रॉन्ग अल्कलीज जो होती हैं यानी स्ट्रॉन्ग बेसिस जो होती हैं उनकी पीएच 12 से 14 के दरमियान होती है। उसके बाद नेक्स्ट ये हमारी एक एक्टिविटी है 7.7। इसमें हमने 2-3 एसिड लेने हैं, 2-3 बेसिस लेनी है और वाटर लेना है और इन सब के अंदर यूनिवर्सल इंडिकेटर पेपर की स्ट्रिप डाल के उसको चेक करना है कि उसका कौन सा कलर आएगा और फिर जो भी कलर आएगा उस कलर की हमने पीएच बतानी है कि इसकी कितनी पीएच है। वो हमारे पास पीएच चार्ट होता है, उस चार्ट के साथ इसका कलर मैच करके तो हम बताते हैं कि इसकी पीएच कितनी आएगी। तो इसको देखते हैं। सबसे पहले है डिल्यूट एचसीएल और ये हमने टेस्ट ट्यूब के अंदर लेना है 1 सेंटीमीटर क्यूब और इसके अंदर 1.5 सेंटीमीटर क्यूब वाटर डालना है ताकि ये डिल्यूट सोल्यूशन हो जाए। मतलब खाली हालत में हम तेज़ाब यूज़ नहीं करते बल्कि उसमें वाटर डाल के थोड़ा सा उसको पतला कर लेते हैं और उसको कहते हैं डिल्यूट सोल्यूशन। तो इसके अंदर हम वो पट्टी डाल के चेक करेंगे तो उसका जो कलर है वो रेड आएगा। तो रेड कलर की जो पीएच होती है वो होती है 1। उसके बाद dilute H two S O four है, उसको जब हम पट्टी उसके अंदर डालेंगे, यूनिवर्सल इंडिकेटर स्ट्रिप उसके अंदर डालेंगे तो उसका भी कलर रेड आएगा। इसका मतलब है जो उसकी पीएच है वो भी 1 है।
उसके बाद एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड का कलर येलो आएगा और येलो कलर की पीएच होती है थ्री। और उसके बाद सोडियम हाइड्रोक्साइड का डिल्यूट सोल्यूशन है, इसका पर्पल कलर आएगा और पर्पल कलर के साथ इसकी जो पीएच है वो होती है चौदह, फोर्टीन। और डिल्यूट अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, उसका ब्लू कलर आएगा और ब्लू कलर के साथ पीएच होती है इलेवन। देन हम डिस्टिल्ड वाटर का टेस्ट करेंगे, उसमें पीएच की स्ट्रिप डालकर तो हम देखेंगे कि उसका ग्रीन कलर आएगा और ग्रीन कलर के लिए जो पीएच है वो सेवन। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है pH and its range zero to fourteen. ये ऑब्जेक्टिव के लिहाज से आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक नज़र देख लें। प्योर जो वाटर होता है यानी खालिस जो पानी होता है, जब वो आयोनाइज होता है यानी टूटता है और टूट के अपने आइंस बनाता है यानी हाइड्रोजन आइन और हाइड्रोक्सल आइन, तो जो प्योर वाटर है उसके अंदर हाइड्रोजन आइन और हाइड्रोक्सल आइन इक्वल होते हैं। वो इक्वल होने की वजह से वो ना तो एसिडिक फिर होता है ना ही वो बेसिक होता है, इसलिए वो न्यूट्रल रहता है और उसकी पीएच भी सेवन होती है। तो सोल्यूशन वो एसिडिक होते हैं जिनके अंदर हाइड्रोजन आयन की ज़्यादा मिकदार हो, ज़्यादा तादाद हो, और जिनके अंदर हाइड्रोक्सल आयन की ज़्यादा तादाद होगी वो सोल्यूशन बेसिक होते हैं। तो पीएच स्केल में सिर्फ ये देखा जाता है कि किसी भी सोल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन कितनी मिकदार में है। जिस सोल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन ज़्यादा होंगे वो सोल्यूशन एसिडिक होगा, जिसमें जितने कम होंगे उसी हिसाब से वो बेसिक सोल्यूशन होगा। तो पीएच की जो वैल्यू होती है वो ज़ीरो से लेके फोर्टीन तक होती है और ऐसा सोल्यूशन जिसमें हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्सल आयन की कंसंट्रेशन बराबर होती है, यानी जितने उस सोल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन है उतने ही हाइड्रोक्सल आयन है, तो वो हमारा न्यूट्रल सोल्यूशन होता है और, और उसकी पीएच सेवन होती है। पीएच सेवन जो है वो mid point of the pH scale है। ये आप पेज नंबर 88 पे देखें, ये पीएच स्केल दिया हुआ है, इसके बिल्कुल सेंटर में नंबर सेवन लिखा हुआ है, यानी नंबर सेवन जिस भी सोल्यूशन की पीएच होगी वो न्यूट्रल होगा, उसके अंदर उतने ही हाइड्रोजन आयन है और उतने ही हाइड्रोक्सल आयन है। और ऐसे सोल्यूशन जिनके अंदर हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होगी उनकी वैल्यू पीएच सेवन, सेवन से बहुत नीचे होगी, मतलब वो एसिडिक होते हैं। The solution having lower concentration, और जिनके अंदर हाइड्रोजन आयन की लो कंसंट्रेशन होगी और हाइड्रोक्सल आयन ज़्यादा होंगे उनकी पीएच वैल्यू सेवन से ज़्यादा होगी। Solution with lower pH value are stronger acid, ऐसे सोल्यूशन जिनकी पीएच वैल्यू कम होती है वो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, जिनकी पीएच वैल्यू ज़्यादा होती है वो अल्कलीज होते हैं। उसके बाद ये टेबल दिया हुआ है सेवन पॉइंट फाइव, उसमें पीएच वैल्यूज़ दी हुई हैं कुछ कॉमन सब्सटेंसेस की। तो सबसे पहले प्योर सल्फ्यूरिक एसिड, ये अब क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड एसिड है तो इसकी पीएच देखें ज़ीरो होती है। इसके अलावा गैस्ट्रिक जूस इन स्टमक, हमारा जो स्टमक है उसका गैस्ट्रिक जूस, उसके अंदर आपको पता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, तो उसकी पीएच वैल्यू वन है। लेमन जूस जो है उसके अंदर भी एसिड होता है, उसकी पीएच वैल्यू टू है। विनेगर के अंदर भी एसिड है, उसकी पीएच वैल्यू थ्री है। टमाटो जूस की पीएच वैल्यू फोर है। एसिड रेन जो तेज़ाबी बारिश होती है उसकी आ, इस, उसकी पीएच फाइव है। जो खालिस पानी होता है प्योर वाटर, उसकी पीएच सेवन है। क्लीनिंग फ्लूइड है नाइन है। बेकिंग पाउडर मीठा सोडा जिसे कहते हैं उसकी पीएच वैल्यू टेन है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इसकी पीएच वैल्यू अलेवन है। हाउस होल्ड अमोनिया जो घर में अमोनिया वगैरह यूज़ होती है उसमें बारह है पीएच। और strongest alkali such as potassium hydroxide, ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट अल्कली है और इसकी पीएच फोर्टीन होती है। ये टेबल आपने लाजमी याद करना है, इसमें से कोई भी एमसीक्यूज़ आ सकता है, किसी भी चीज़ का नाम लिखा होगा और उसकी पूछी होगी कि पीएच इसकी कितनी होती है। उसके बाद ये हमारी फिगर सेवन पॉइंट वन है, इसमें पीएच मीटर के बारे में बताया हुआ है और ये पीएच मीटर की डायग्राम भी बनी हुई है। ये एक ऐसा मीटर है जिसकी मदद से हम किसी भी सोल्यूशन की एग्जैक्ट पीएच मालूम कर सकते हैं। वैसे पीएच पेपर से भी मालूम कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी बहुत मिस्टेक हो सकती है, लेकिन ये पीएच मीटर जो है ये हमें किसी भी सोल्यूशन की एग्जैक्ट पीएच बताता है। इसका ये देखें यहाँ पे इलेक्ट्रोड लगा हुआ है। ये इलेक्ट्रोड जो है कोई भी सोल्यूशन हमारे पास है उसको किसी चीज़ में डाल के वो इलेक्ट्रोड उस सोल्यूशन के अंदर डिप करते हैं, तो इसके मीटर के ऊपर जो इसकी स्क्रीन नज़र आ रही है उसके ऊपर फ़ौरन उसकी जो पीएच है वो शो हो जाती है, उससे हमें उस सोल्यूशन की पीएच मालूम हो जाती है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है इंडिकेटर्स। अब हमें मालूम है कि जो एसिड और अल्कलीज होते हैं ये दिखने में बिल्कुल एक जैसे होते हैं, कलरलेस क्योंकि होते हैं, इनका कोई कलर ही नहीं होता, तो देखने में सारे सोल्यूशन हमें एक जैसे ही लग रहे होते हैं। तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा सोल्यूशन एसिड है या कौन सा अल्कली है? तो इसके लिए हम डिफरेंट इंडिकेटर यूज़ करते हैं, जैसे हम पिछली कुछ एक्टिविटीज़ में कर भी चुके हैं। तो उसके लिए इसमें इंडिकेटर की डेफिनेशन याद करनी है। An indicator is a substance that show different colour, कि इंडिकेटर एक ऐसी चीज़ होती है जो कि हम एसिड में डालें और या बेसिक में डालें तो वो डिफरेंट कलर्स उस पर नज़र आते हैं, तो उसकी उसके कलर की वजह से हम फिर पहचान पाते हैं कि वो एसिड है या बेस है। तो कुछ जो कॉमन इंडिकेटर्स हैं वो फिनोफ्थलीन है, मिथाइल ऑरेंज है, लिटमस पेपर है, टर्मेरिक है, चाइना रोज़ है और रेड कैबेज है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं जिनकी मदद से हम किसी सोल्यूशन का पता चला सकते हैं कि वो एसिड है या बेस है। तो ये टेबल दिया हुआ है, टेबल 7.6 पेज नंबर 89 पर।
इसमें इंडिकेटर कुछ दिए हुए हैं। ये लिटमस है, लिटमस का जो अपना कलर होता है वायलेट होता है, लेकिन जब उसको एसिड में डालेंगे तो वो रेड हो जाएगा और जब उसको बेस में डालेंगे तो वो ब्लू हो जाएगा। इसी तरह फेनोफ्थलीन है, उसका अपना कोई कलर नहीं होता, कलरलेस होती है। जब एसिड में डालें तो कलरलेस ही रहती है और जब बेस में डालें तो पिंक हो जाती है। मिथाइल ऑरेंज, उसका अपना कलर ऑरेंज होता है और एसिड में उसका कलर रेड हो जाता है और बेस में उसका कलर येलो हो जाता है। ये टेबल भी आपने याद करना है, इसमें से कोई एमसीक्यूज आपको आ सकता है। उसके बाद ये एक्टिविटी है 7.8, इसमें हमने घर में इस्तेमाल होने वाली कुछ चीज़ें लेनी है और फिर उनकी पीएच जो है वो मालूम करनी है लिटमस सोल्यूशन के ज़रिए। ये जो लिटमस है, ये लिटमस पेपर भी होता है और लिटमस सोल्यूशन भी होता है। तो इसमें हमने एक डाइल्यूट एच सी एल लेना है और सोप सोल्यूशन, सोप सोल्यूशन लेना है, यानी साबुन को पानी में हल करके वो सोल्यूशन होना चाहिए। एक लेमन जूस लेना है और यानी लेमन निचोड़ के तो उसका जो पानी है, और टैप वाटर और sodium hydroxide, ammonium solution and household bleach, जो घरों में हम ब्लीच यूज़ करते हैं कपड़ों पर दाग वगैरह साफ़ करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो है थोड़ी थोड़ी टेस्ट ट्यूब के अंदर डाल लेनी है और उनके अंदर फिर लिटमस सोल्यूशन के चंद ड्रॉप्स डालने हैं और रेड सोल्यूशन के भी और ब्लू लिटमस के भी। तो उसके बाद उनका रिज़ल्ट चेक करना है कि किसका क्या कलर आया है और उनके कलर से फिर हमें पता चलेगा कि वो जो सोल्यूशन था हमारा वो एसिडिक था या बेसिक था। तो सबसे पहले डिल्यूट एच सी एल है, इसमें हमने रेड लिटमस जब डाला तो वो रेड ही रहा, लेकिन जब उसमें ब्लू लिटमस डाला तो वो रेड हो गया। इसका मतलब है कि वो एसिडिक है, क्योंकि एसिड में ब्लू लिटमस रेड हो जाता है। उसके बाद सोप सोल्यूशन है, सोप में तो आपको पता है होती बेस है और वो बनता ही बेस से है, तो इसमें अगर हम रेड लिटमस डालेंगे तो वो ब्लू हो जाएगा और अगर ब्लू लिटमस डालेंगे तो ब्लू ही रहेगा और इससे हमें पता चल जाएगा कि ये बेसिक है। उसके बाद टैप वाटर है, वाटर में रेड रेड ही रहता है, ब्लू वाला लिटमस ब्लू ही रहता है, इसका मतलब वो न्यूट्रल है, ना एसिड है ना बेस है। उसके बाद सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये इसमें जब हम रेड लिटमस डालेंगे तो वो ब्लू हो जाएगा और अगर ब्लू लिटमस डालेंगे तो वो ब्लू ही रहेगा, तो इसका मतलब वो बेसिक है। और हाउस होल्ड ब्लीच है और इसमें भी रेड लिटमस ब्लू हो जाएगा और ब्लू वाला जो ब्लू ही रहेगा। और तीसरा है अमोनिया सोल्यूशन, इसमें भी रेड लिटमस ब्लू हो जाएगा और ब्लू वाला ब्लू ही रहेगा, इससे पता चल जाएगा कि ये बेसिक है। अच्छा, ये तो हमारे कुछ ऐसे इंडिकेटर थे जो लेबॉर्ट्री में हम इनको यूज़ करते हैं। अब कुछ नेचुरल इंडिकेटर भी होते हैं, यानी घर में कुछ कुदरती चीज़ों को इस्तेमाल करके भी हम किसी चीज़ का पता चला सकते हैं कि वो एसिडिक है या बेसिक है। तो जो ऊपर हमने पढ़े हैं वो हमारे, वो लैब में जो यूज़ होने वाले इंडिकेटर्स हैं, लेकिन अब हम नेचुरल इंडिकेटर पढ़ेंगे। उसमें सबसे पहले है रेड, में सबसे पहले है रेड कैबेज यानी सुरख गोभी, टर्मेरिक यानी हल्दी, चाइना रोज़ ये गुलाब होता है, और लिटमस। तो ये चीज़ें यूज़ करके भी हम यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि हम इनको कैसे यूज़ करते हैं। तो इसके लिए हम एक्टिविटी है 7.9।
इसमें सबसे पहले हमने हल्दी लेनी है, हल्दी पाउडर लेकर और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसका एक पेस्ट सा बना लेना है और उस पेस्ट को फ़िल्टर पेपर के ऊपर लगा देना है और उसको ड्राई होने के लिए रख देना है। जब वो ड्राई हो जाएगा तो उसके ऊपर एक्स्ट्रा जो पाउडर है, हल्दी पाउडर जो लगा हुआ है वो उतार देना है। उसका कलर जो है वो आ चुका होगा फ़िल्टर पेपर के ऊपर, हल्दी का जो कलर होता है और येलो सा, ऑरेंज सा, तो वो उसके कलर उसका आ चुका होगा। उसके बाद उसकी लंबी लंबी पट्टियाँ सी काट लेनी है जिनको हम सोल्यूशन के अंदर डिप कर सकें। तो उसके बाद आपके पास जितने भी सोल्यूशंस हैं उनके अंदर डाल के उसकी पट्टी को डालेंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो वो जो कलर चेंज होगा उसको नोट करना है। तो हम ये नोट करेंगे कि जो हल्दी वाला पेपर है वो उसका एसिडिक सोल्यूशन के अंदर और न्यूट्रल सोल्यूशन के अंदर वो येलो ही रहती है, जैसा उसका पहला कलर है था वो वैसा ही रहेगा। लेकिन जैसे ही हम किसी उसको अल्कलाइन सोल्यूशन में डालेंगे, जैसे साबुन वाले पानी में, तो उसका जो कलर है वो ब्राउन हो जाएगा, यानी कलर चेंज हो जाएगा। तो ये एम सी क्यूज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने याद करना है कि हल्दी का कलर एसिडिक न्यूट्रल सोल्यूशन में कैसा होता है और बेसिक सोल्यूशन में कैसा होता है। अब हम रेड कैबेज को यूज़ करना सीखेंगे। तो रेड कैबेज लेनी है कटी हुई और उसको पानी के अंदर भिगो के गर्म पानी के अंदर रखना है कुछ देर के लिए। तो उसका जो पर्पल कलर है वो सारा पानी के अंदर आ जाएगा और वो पानी ही पर्पल हो जाएगा। तो उसके बाद ये हमारा जो पानी है इसको फ़िल्टर कर लेना है। तो ये हमारा रेड कैबेज कल, कलर्ड इंडिकेटर जो है वो रेडी है। अब इसके अंदर हमने डिफरेंट सॉल्यूशंस डाल के देखने हैं। तो एक तो इसका अपना कलर है, जब हम इसको किसी एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन में डालेंगे तो फिर हम ऑब्ज़र्व करेंगे कि जो पर्पल कलर ऑफ कैबेज है वो रेड हो जाता है एसिडिक सॉल्यूशन में। जैसे हम किसी एसिडिक सॉल्यूशन में डालेंगे वो रेड हो जाएगा और बेसिक सॉल्यूशन में अगर डालेंगे तो वो ग्रीन हो जाएगा। तो ये हमारा बड़ा अच्छा एक इंडिकेटर है जो हम घर में भी कोई एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। Neutral solution do not change the colour of red cabbage और रेड कैबेज से, रेड कैबेज के कलर सोल्यूशन का जो कलर है वो न्यूट्रल सोल्यूशन में अगर हम डालेंगे तो वो कुछ नहीं होगा, बल्कि वो सेम ही रहेगा। सो डियर स्टूडेंट, ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मैं इंशाल्लाह इसकी exercise सॉल्व करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।